नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके YouTube channel the secret of investing में। आज हम लोग इस वीडियो में बात करेंगे ऐसी फार्मास्यूटिकल कंपनी के बारे में जो कि बहुत ही शांत है पिछले एक साल से। आप लोग देख रहे हैं कि रिकॉर्ड हाई पे चल रही है सारी फार्मास्यूटिकल कंपनी, वहीं पे ये अपनी प्रीवियस हाई को भी ब्रेक नहीं कर पाई है। तो आज हम लोग जानेंगे इस कंपनी के बारे में इस वीडियो में कि किस तरीके से आने वाला फोरकास्ट हो सकता है, आने वाले टाइम में किस तरीके से परफॉर्म करती हुई दिख सकती है। तो आप लोग देखें पहले शेयर होल्डिंग पैटर्न कि किस तरीके से एफ I I's और डी I I's ने इसमें खरीदारी या बिकवाली करी है। तो आप लोग देखेंगे कि हल्की सी बिकवाली जरूर दिखती हुई आई एफ I I's और डी I I's की तरफ से। यहाँ पे जून 2018 में जहाँ 2.87% का स्टेक होल्ड करती थे एफ I I's, वहाँ पे अब इन्होंने 1% का स्टेक कर दिया है। जी हाँ दोस्तों, 1.87% का स्टेक लगभग कम कर दिया है और डी I I's का भी कुछ हल्का सा स्टेक कम हुआ है, जहाँ 6.43% का स्टेक होल्ड करते थे जून 2018 में, वहीं पे अब 5.53% का स्टेक होल्ड करते हैं केवल। लेकिन ये कंपनी फंडामेंटली बहुत स्ट्रांग है, पास्ट ईयर परफॉर्मेंस बहुत ही शानदार है, ईयर ऑन ईयर बेसिस पे बहुत ही शानदार ग्रोथ दिखाई हुई देती हुई दिखती है इसकी। अगर हम लोग बात करें नवंबर 2009 से, तो आप लोग देखेंगे कि ईयर ऑन ईयर बेसिस पे कंपनी ने किस तरीके से अपने आप के प्रॉफिट को जनरेट करके दिखाया है। तो आप लोग देखें जहां 2009 में केवल और केवल ये कंपनी 78 करोड़ का प्रॉफिट जनरेट करके पाती थी अपने कोर बिजनेस से, और अदर इनकम केवल 29 करोड़ का प्रॉफिट जनरेट कर पाती थी। वहीं ईयर ऑन ईयर बेसिस पे कंपनी ने ग्रोथ दिखाई। दिसंबर 2011 में इस कंपनी का प्रॉफिट 120 करोड़ हो गया, 2012 में इस कंपनी का प्रॉफिट 145 करोड़ हो गया, 2014 में इस कंपनी का प्रॉफिट 198 करोड़ हो गया। तो आप लोग देख सकते हैं कि ईयर ऑन ईयर बेसिस पे कंपनी ने किस तरीके से ग्रोथ दिखाई है और आगे भी ये इसी तरीके से ग्रोथ दिखाएगी। जी हाँ दोस्तों, जो कंपनी प्रॉफिट जनरेट कर पाती है और अपने प्रॉफिट को बढ़ा पाती है ईयर ऑन ईयर बेसिस पे, वही आपको अच्छे रिटर्न प्रोवाइड करा सकती है। और ना ही केवल इसने अपने कोर बिजनेस को एक्सपेंड किया, बल्कि आप लोग इधर देखेंगे कि 29 करोड़ का 2009 में प्रॉफिट अदर इनकम जनरेट कर पाती थी। वहीं पे अब 2020 में इसने 114 करोड़ की इनकम जनरेट करी है अपने अदर बिजनेस से। तो आप लोग देखें कि अदर बिजनेस में भी ये अपने आप को एक्सपेंड करने की कोशिश कर रही है। आगे बढ़ेंगे और देखेंगे कंपनी के सी ए जी आर के ऊपर। तो आप लोग इस सी ए जी आर को देखिए दोस्तों, लगभग 27% का annually return past 10 year से। यहाँ दोस्तों बहुत ही शानदार रिटर्न्स होते हैं ये। कोई भी कंपनी मिड कैप इन रिटर्न्स को देने में बहुत ही सक्षम नहीं होती हैं, इसलिए मैं बता रहा हूँ ये कंपनी बहुत ही शानदार है। 27% के एनुअली रिटर्न इसने ऑलरेडी 10 साल से परफॉर्म किए हैं। पिछले 5 साल की बात करें तो 29% के रिटर्न इसने ऑलरेडी दिए हैं। पिछले 3 साल में 34% के शानदार रिटर्न अपने इन्वेस्टर को प्रोवाइड कराए हैं। रिटर्न ऑन इक्विटी देखिए पास्ट 10 ईयर की 26%, जी हाँ दोस्तों 26% की। सेल्स ग्रोथ और कंपाउंड प्रॉफिट ग्रोथ देखिए 27% और 16%। ये सब आंकड़े बताते हैं कंपनी कितनी ही शानदार है। आप लोग लंबे समय के लिए इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो मिड कैप कंपनी में फार्मास्यूटिकल में बहुत ही शानदार टाइम है इसमें इन्वेस्ट करने का। इसके बहुत ही ज़्यादा ऊपर लेवल के टारगेट निकल के आ रहे हैं। अगर आप लोग बात करें इसके क्वार्टर ऑन क्वार्टर प्रॉफिट की तो भी आप लोग देखेंगे कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर रिजल्ट ही शानदार आते हुए दिखाई दे रहे हैं। जून 2018 में 82 करोड़, सितंबर 2018 में 138 करोड़, दिसंबर 2018 में 117 करोड़। ये सब आंकड़े आपको बता रहे हैं कि कंपनी फंडामेंटली वीक नहीं है, बस इसका स्टॉक का प्राइस अपसाइड मूवमेंट नहीं दे पा रहा है कुछ समय से। ये बहुत ही जल्द आपको बहुत ही बड़ी तेज़ी दिखाने वाला है आने वाले टाइम में। अगर आपने अभी तक इसको पोर्टफोलियो में नहीं किया है तो आप लोग ज़रूर कर सकते हैं, बहुत ही शानदार ग्रोथ दिखा सकता है। कंपनी की स्ट्रेंथ की बात करेंगे तो आप लोग देखेंगे कंपनी लगभग डेप्ट फ्री है, कंपनी के ऊपर कोई भी कर्ज नहीं है। कंपनी के पास्ट फाइव ईयर का कंपाउंड प्रॉफिट ग्रोथ लगभग 22 परसेंट का है। रिटर्न ऑन इक्विटी देखिए 26 परसेंट की है पास्ट थ्री ईयर से। Compound heavy dividend pay out already इस कंपनी ने मेंटेन किया हुआ है 68.29 परसेंट का। ये सब चीज़ें आपको कंपनी के स्ट्रॉन्ग फंडामेंटल की ओर ले जाती हैं और बताती हैं कि आपको अच्छे टाइम में इसमें इन्वेस्ट करके रखना चाहिए और लंबे समय के लिए इन्वेस्ट बने रहना चाहिए। अगर हम लोग बात करें कंपनी के प्राइस की, यहाँ दोस्तों सोलह हज़ार छत्तीस रुपये का स्टॉक का प्राइस चल रहा है अभी। इसके बहुत ही ऊपर लेवल के टारगेट निकल के आ रहे हैं, मैं आपको बताऊंगा कहाँ से आ रहे हैं। और तो आप लोग देखेंगे कि एक दिन में इसने कोई भी रिटर्न प्रोवाइड नहीं किया, लगभग फ्लैट ही ट्रेड किया है ये पूरे दिन लास्ट डे में। अगर हम लोग बात करें वीकली रिटर्न की तो आप लोग देखेंगे लगभग माइनस पॉइंट फाइव एट परसेंट के रिटर्न प्रोवाइड कराए हैं इस हफ्ते में इसने। अगर हम लोग बात करें एक महीने की तो केवल और केवल छः परसेंट के रिटर्न इसने प्रोवाइड कराए हैं अपने इन्वेस्टर को। और अगर हम लोग बात करें एक साल की तो आप लोग देखेंगे कि केवल और ये फ्लैट ही ट्रेड किया है पूरे साल, वही सोलह हज़ार से चौदह हज़ार के बीच की रेंज इसने मेंटेन करी हुई है और वहीं ये लगातार ट्रेड कर रहा है। लेकिन बहुत ही शानदार स्टॉक है दोस्तों, कभी भी ग्रोथ दिखा सकता है बहुत ही लंबी। आप लोगों को लंबे समय के लिए अगर इन्वेस्ट करना हो तो इससे शानदार कंपनी फार्मास्यूटिकल में शायद ही कोई इस टाइम मिल सकती है। कंपनी की मार्केट कैप की अगर बात करें तो आप लोग देखेंगे कि चौंतीस हज़ार इकतालीस करोड़ का मार्केट कैप है इसका अभी का। और अगर हम लोग बात करें कंपनी के मैक्स परफॉर्मेंस की, किस तरीके से इसने अभी तक परफॉर्म किया है, तो आप लोग एक बार रिटर्न देखिए इसके सत्ताईस सौ पैंतीस परसेंट के शानदार रिटर्न कंपनी ने ऑलरेडी दे दिए हैं अपने इन्वेस्टर को। जी हाँ दोस्तों, ऑलरेडी ये कंपनी बहुत ही शानदार परफॉर्म करती हुई आई है। आप लोग ग्राफ से अंदाज देख सकते हैं कि कितना शानदार ग्राफ है। ऑलरेडी वन वे चलता है ये स्टॉक और आगे भी इसी तरीके से परफॉर्म करता हुआ दिखेगा आपको। अगर हम लोग बात करें फोरकास्ट की तो आप लोग देखेंगे लगभग नौ एनालिस्ट की राय यहाँ पे डली हुई है और 67 परसेंट ऑलरेडी बोलते हैं इसको बाय करने के लिए फ्रॉम दिस लेवल. और टारगेट देखेंगे तो लगभग बीस हज़ार पाँच सौ का ऑलरेडी टारगेट नज़र आ रहा है इस साल का। जी हाँ दोस्तों, आप लोग इस सब चीज़ों से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कंपनी कहीं से भी वीक नहीं है, आने वाले टाइम में आपको अच्छे से अच्छा पैसा बना के दे सकती है। जी हाँ दोस्तों, सत्ताईस परसेंट के annually return already past ten year से परफॉर्म किए हैं इसने, तो आने वाले टाइम में भी आपको इसी तरीके से परफॉर्म करती हुई दिख सकती है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। हमसे जुड़े रहने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। Thank you.